Hello everyone! Welcome to exam Tanya करेंगे लिए आगले साल 2025 के लिए आपको BHEU में MAPOLITICAL SCIENSE के लिए PREPरेशन कर रहे हैं प्लान कर रहे हैं BHEU में MAPOLITICAL SCIENSE में admission लेने का तो आज के इस वीडियो में हम लोग 6D में discuss करेंगे BHU का 1st KUT-OFF जो आया जो final first KUT-OFF आय था political science के लिए तो इस वीडियो में हम लोग सभी categories के बारे में discuss कर लेंगे और सभी courses के बारे में भी discuss कर लेंगे for example जितने colleges हैं उन सारे colleges के बारे में discuss कर लेंगे और Bhu में जो admission होता है वो 3 different category के अंदर होता है आपका C1 category होता है जो open category होता है फिर आता है C2 category होता है जो सभी colleges का हम लोग discuss कर लेंगे जैनल का सेडिल कास्ट सब के बारे में discuss करेंगे तो आप अगर प्लान करें तो आपको यह पता होना चाहिए कि cutoff कितना गया था 2024 में और फिर आपको next year कितना score करना पड़ेगा सबसे पहला जो हम लोग यहां पर डिस्टर्स करने वाले हैं यह है आपका C1 C1 का मतलब हो जाता है वो open category जहां पर दूसरे युनिवर्शिटी के भी इस्ट्रूएंट जो है पॉलेक्टल के लिए अप्लाइ कर सकते हैं इरिस्पेक्टिव आपने अपने अपने अंडर्ग्रेडुएट कौन से कॉलेज देखिया है कौन से इनिवर्शिटी से क्या है यहां पर फर्क नहीं पड़ता है इस category में सभी इस्ट्रूएंट्स आ जाते हैं अगर हम लोग बात करते हैं ड देखिलिए वसंता कॉलेज फर डिय वी को त्रेदिट कॉलेज आर्या महिला पीजी कॉलेज वसंता कंट्याम महा विद्याले तो 맞 व सी prec ऑस्वेह उपको सब्सकेड्स के लिए है कोस्कु ऐसे के बैख बहुट कॉलइव सब्सक्रव लिए आपको की frost को सब्सक्राइब करेंगे इसके अलावा दोसरा कट आया है उन सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे अगर हम डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो हाइएश्ट किया का 236 मार्ट वहीं अगर हम OVC की बात करते हैं तो OVC का कट आप गया 220 मार्ट इडव्याज का 229 सेडूल का 206 और सिडूल ट्राइब का 203 तो यह आपका डिपार्टमेंट का हो गया ठीक है दूसरा वस्तंता कॉलेज पो वमें तो जणरल के चिटीगरी के जो कट आप गया ता यह है 219 marks OVC के लिए 1099 marks EWS के लिए 201 चिदूल कास्ट के लिए 171 और से लिए 151 इसके बाद आ जाता है DAB Post Graduate College के लिए OVC की बात करते हैं तो 211 मार्स सेडूल कास्ट में 195 और सेडूल ड्राइब में 197 मार्स आपका कट आप गया तो इसका अगीन जो जनरल काटेगरी का कट आफ गया था 210 OVC का 193 EWS का 193 सीडूल कास्ट का 163 और सीडूल ड्राइब का 150 मार्स के अड्मिशन हुआ और फिर फाइनली देखते हैं जो लोईस्ट कट आप गया था जो फर्स्ट कट आप दो लोईस्ट किया है वह वसंता कन्या महा विद्याल है अन्रिजर्ब केटेगरी में 209 OVC की बा सब्सक्राइब करते हैं EWS केटेगरी का तो 197 आपका 175 चला गया सब्सक्राइब का 159 सो यह आपका हो गया ओपन केटेगरी ओपन मतलब इरिस्पेक्टिव आपने ग्राइजूएशन कौन से कॉलेज से किया है आप यहां पर इस केटेगरी में आपको एडमिशन भी आ जाता स्था सिवन निश्ट आप आज आता है आपका सीटू कैटेगरी तो सीटू कैटेगरी यह सिर्फ उन इस्ट्रूएट्स के लिए हैं जिनोंने बीयक्टेट्क्ल साइंस पढ़ाई किये जो ने दी एची उस ही ग्रेडूशिंग किया है तो अगें यहां पर आप देखिएगा तो देखिए होता है क्या है जो सीटू क्रेटेग्वी होता है इसका कटव फोड़ासा सीवन से लो जाता है सीवन में क्या होता है कि बागे दीव के बच्चे जरुदर के बच्चे सभी जगह के बच्चे जो है अप्लाई करते हैं सो डिपार्ट्मेंट ऑप पॉलेट्र साइंस का अन्रिजर्फ का कटव गया 222 मार्क्स कोई वसंता कॉलेज पर वोमिन की बात करते हैं तो अन्रिजर्फ के टेगरी का 208 मार्क्स ओबीसी का 175 एवस का 109 सिदूल कास्ट का 151 और सिदूल ड्राइब का सब्सक्राइब का 150 है सिदूल ड्राइब का 150 गया तो एक डिए भी पोस्ट्रेजट की बात करते हैं तो अन्रिजर्फ के टेगरी का 210, OBC का 200, EWS का 209 सिदूल कास्ट का 164 और सिदूल ड्राइब का 149 नेक्स्ट आ जाता है आरिया महिला पीजी कॉलेज तो अन्रिजर्फ के टेगरी का 204 ओबीसी का 172 कटाउफ गया है वहीं बात करते हैं, EWS का 189 सिदूल कास्ट का 152 और सिदूल ड्राइब का 106 मार्च पिर लास्ट में आता है वसंतर कंद्या महाविज्याली तो जनरल के टेगरी का गया है अब इसके बात जो आता है वह हो जाता है पेड को स्थाव होता है बाकी सीवंसी टू केटेगरी की बात करते हो फीमें क्या है कि यहां पर फॉड़ा सा फीato है यह हौता है आपका ऐसा नहीं है कि जो बी एतिचईन सीटो का फीट तो यह भी अगेर आपका open category होता है open category मतलग कि आप और यह नहीं कि यहां पर आप जो ज़्यादा पी पे करेगा उसको एडमिशन हो जाएगा नहीं यहां पर जो भी आप अगर पेड फी में apply करते हैं पेड कोस्ट में apply करते हैं तो यहां पर भी cut-off अनुसार ही आपको admission मिले अंतर बस इतना ही हो जाता है कि हो सकता है 5-6,000 यहां पर आपको फी ज्यादा प्रेकरना बढ़े और यह open category का हो जाता है इसका हो जाता है यहां पर बीएच्यू और नौन बीएच्यू नौन इस्टुएंट यहां पर apply कर सकते हैं तो जो नौन बीएच्यू के लिए 232 marks, OBC के लिए 217, EWS के लिए 228, स्टुल कास्ट के लिए 200, और स्टुल कास्ट के लिए 187, नेक्स्ट आता है वसंद्धा College for Women, अंग जब category का जो cut-off गया था 215, OBC का 184, EWS का 196, स्टुल कास्ट का 170, और आप देखिएगा बहुत करे चिव डिपार्मेंट स्टुल ट्राइब का पेड फी में या पेड कोर्स में कोई भी सीट नहीं है, यह भी पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज, यहां बात करते हैं, जनल के लिए 224, OBC का 213, EWS का 219, स्टुल कास्ट का 197, आरिया महिला PG College, अंग जब category का 207, OBC का 183, EWS के लिए 192, स्टुल कास्ट का 161, वसंता कन्या महाविद्याले 207, अंजब category, वहीं बात करते हैं, OBC का 185, EWS का 195, और स्टुल कास्ट का 173, अगर यहां पर बात करते हैं, जनल काटेगरी के लिए कितना कट आफ में admission हो रहा था, जनल काटेगरी का overall बात करते हैं, तो अगर आपनी स्टुल किया था, तो चांसे था admission होने का, स्टुल कास्ट में आपका जो लो गया है, हाई गया है, उस सब चीज को compare करते हैं, आप 180 मानके चलिए, स्टुल का 180, महीं OBC का 200 एवर पे admission हुआ है, यह मैं overall बता रहा हूं, ठीक है, और Department of Political Science में बहु केंपस में है, तो पहला preference हरे एक इस्टुएंट का Department of Political Science ही होता है, औ और EWS काटेग्री वह भी आप 210 मानके चलिए, लेकिन देखें, यह 1st cut-off है, इसके बाद हम लोग बेच्व के जरब से 2nd, 3rd, 4, यह सारे cut-off है तो इस सब को cut-off को हम लोग discuss करेंगे, लेकिन एक चीज जो 1st cut-off important इसलिए हो जाता है, क्योंकि अगर आपको hostel चाहिए, तो आ आपको 1st cut-off को ही target करना पड़ेगा, admission तो हो सकता है, लो मार्क्स पे भी हो जाएगा, लेकिन जो facility होती है, जो campus को hostel facility होता है, तो hostel facility के कारणा आपकी cost भी बहुत जादा कम हो जाता है, तो इसके लिए important है कि आप यह 1st cut-off के ही focus करें, लेकिन हा, बहुत सारे students ऐसे हैं, जो उसके लिए भी हम लोग सेपरेटली discuss करेंगे, और जितने भी ऐसे instrument है, जो 2025 के लिए, PG के लिए preparation कर रहे है, पर इजान पर इभी के तरह से जो है, online class, यह नवंबर 4 से start हो रहा है, और online class के अगर हम लोग बात करते हैं, तो इसमें आपको portion bank, test, study material, सब कुछ provide किया जाता है एक separate video में हम लोग ने details में डाल भी दिया है, तो यहां पर आपको study material, इसके साथ, online class के साथ में बता रहों क्या-क्या मिलेगा, recorded, lectures, इसके साथ हो जाता है, test series, और यह test series 25 steps हो जाता है, portion bank, इस बार हम लोग लोगे topic-wise portion bank prepared किया है, CVT, syllabus, अनुसान, जो भी topic है, हरे topic का आपक question मिलेगा, इसके बाद books, portion bank, तो हर एक book जो important book है, पाच्छे important books है, जिसके chapter-wise portion bank हम लोगों ने prepare किया है, इसके साथ-साथ आपको mocks मिल जाते हैं, 50-60 mocks मिलता है, UGC net के question paper मिलते हैं, right from 2012 से लेके 20-20 court रखता है, यह तारह चीज आपको provide किया जा रहा है, तो एक्जान पे तरफ से कॉसिस यह होती है, कि preparation के साथ-साथ आप, क्योंकि objective type exam है, जाज़ा से जाज़ा question solve करते हैं, उत्मा ही आपका concept clear होता है, और chances होता है, कि आपको top universities like J&E, Bhu, DU, SCU, इन सब पर admission मिल सके, पर पर आपको call या message करना है अंदर नमबर 844-887-8849 क्लास के लिए आपको इसी नमबर पर message करना है और admission related, counselling related, 20-25 के लिए आपको कोई भी information चाहिए तो आप इस नमबर पर call या message करके पूरा information ले सकते हैं वीडियो परसंद आए है तो प्ली वीडियो को like कर दे और इसके साथ चैनल को भी subscribe करें जो भी important notification आता है वो सारा आपको मिलता रहे है So thank you and we wish you all the very best